रहे हैं Chemistry Villa और इस वीडियो में मैं डिसकस करने जा रहा हूँ Galvanic Cells या फिर Baltic Cells क्या होती है तो दोस्तों Galvanic Cells या Baltic Cells एक तरीकी Electrochemical Cells होती है जिनके अंदर Redox Reactions होती है इनका नेम Galvanic या Baltic Cells क्यों रखा गया है मैं आपको बताता हूँ दो साइंटिस्ट हुए इटालियन साइंटिस्ट लोंगी गैलवानी और अलेकसांड्रो बोल्टा जिनके अनर में इन्हें Galvanic या Baltic Cells कहते हैं तो दोस्तों अब हम डिसकस कर लेते हैं Basically Galvanic Cells का function क्या होता है Galvanic Cells में Redox Reaction होती है जिसमें Electrical Energy Produce होती है by Chemical Reactions और इस Galvanic Cells में Reduction Reaction और Oxidation Reaction दो Separate Vessels में होती है तो दोस्तों मैं आपको अब बताने जा रहा हूँ Galvanic Cells का एक बहुत ही जानामान एक्जामपल है Daniel Cells Daniel Cells भी एक तरह का Galvanic Cells है जिसमें बहुत ही जानामान एक्जामपल है यह जिंक और Copper Sulfate की Reaction करके बनता है जिंक Sulfate और Copper Solid आप यहाँ पर देख सकते हैं यह है एक Sketch Diagram of Daniel Cells जो एक तरह का Galvanic Cells होता है दोस्तों यहाँ पर हम पूरा डेटेल में डिसकस करेंगे देखिए यहाँ पर इस Cells में यह जो वैसल है इस पार्ट में Jink Sulfate Solution यहाँ पर फिल कर दिया गया और जिसमें एक Jink Rod डाल दी गया और इस वैसल में Copper Sulfate Solution फिल कर दिया गया और जिसमें Copper की एक Rod डाल दी गया इस Half Part को कहते हैं Anode और इस Half Part को कहते हैं Cathode यह दोनों Parts को हम एक Wire से जोड़ देते हैं दोनों Electrods को Anode और Cathode को यहाँ पर हम एक Volt Meter लगा देते हैं यह और इन दोनों Solutions को एक Salt Breeze के त्रो जोड़ देते हैं Salt Breeze के अंदर हम यहाँ पर एक बहुत ही Mobile Ions वाला एक कोई Salt Like KCL हम फिल कर देते हैं और यहाँ पर Salt Breeze के Ends पर Cotton Plucks लगा देते हैं दोस्तों जैसे ही यह Circuit पूरा होता है तो Redox Reactions स्टार्ट हो जाती ही मतलब Oxidation और Reduction होने लगते हैं इस पार्ट को कहते हैं इस तरह के पार्ट को क्या कहते हैं Anode और इस तरह के पार्ट को कहते हैं Cathode जो Right Side का Half पार्ट है उसको क्या कहते हैं Cathode तो दोस्तों क्या होता है यहाँ पर जैसे ही Reaction स्टार्ट होती है तो जिंक यहाँ पर जो zinc rod है इसमें क्या होता है यह zinc sulfide